नशा तस्करी के सरगनाहों पर प्रहार के लिए हरियाणा पुलिस है तैयार। जी हां, पचहत्तर नशा तस्करों की बयालीस दशमलव सात एक करोड़ रुपए की तीन सौ बयालीस संपत्तियों को किया जब्त। सौ नशा तस्करों की कुंडली तैयार, जल्द ही की जाएगी कार्रवाई। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Khabar Khidki. नशीले पदार्थों की तस्करी के खिलाफ हरियाणा पुलिस ने कड़ा एक्शन लेना शुरू कर दिया है। प्रदेश के नवनियुक्त पुलिस महानिदेशक शत्रुजीत कपूर के निर्देश के बाद प्रदेश में सौ से अधिक नशा तस्करों की कुंडली तैयार की गई है और इससे पहले पुलिस की ओर से नशा तस्करों की आर्थिक कमर तोड़ी जा रही है। इस कड़ी में नारकोटिक ड्रग एवं साइकोट्रोपिक सब्सटेंस अधिनियम उन्नीस सौ पचासी द्वारा प्राप्त शक्तियों का उपयोग करते हुए करीब तीन सौ बयालीस संपत्तियों को जब्त किया गया है, जिनकी कुल कीमत बयालीस दशमलव सात एक करोड़ रुपए से अधिक है। प्रदेश भर में फैली हुई यह संपत्तियां राज्य के पचहत्तर प्रमुख ड्रग अपराधियों की हैं। उल्लेखनीय है कि मादक पदार्थ अधिनियम के अध्याय वी एक के प्रावधान में प्रशासनिक अधिकारियों को गैर कानूनी मादक पदार्थ व्यापार से अर्जित की गई संपत्तियों को सीज, जमा और जब्त करने की शक्ति मिलती है। इस अधिनियम के तहत नशे के कार्य में लिप्त तस्करों से सीधी या परोक्ष रूप से जुड़ी संपत्तियां वित्तीय जांच और जब्ती करने की शुरुआत की जाती है। अधिनियम के तहत कार्रवाई करते हुए संपत्तियों की पहचान की जाती है और संबंधित स्थानीय एसएचओ द्वारा सीज जब्ती के आदेश तैयार किए जाते हैं। गौरतलब है कि इन आदेशों को क्रियान्वयन करने के लिए दिल्ली में स्थित अधिकृत प्राधिकरण की मंजूरी की आवश्यकता होती है। Haryana state narcotics control bureau द्वारा मिले आंकड़ों के अनुसार वर्ष दो हज़ार के बाद कुरुक्षेत्र, करनाल, फरीदाबाद, सिरसा, कैथल और कई अन्य जिलों के नशे तस्करों की अवैध संपत्तियों को जब्त करने में सफलता हासिल की गई है। पुलिस प्रवक्ता के अनुसार अभी हाल ही में जब्त की गई अवैध संपत्तियों में भव्य मकान और महंगी गाड़ियों से लेकर कई प्रकार की उच्च वित्तीय निवेश शामिल हो रहे हैं। उन्होंने बताया कि नशा तस्करों के नेक्सस को तोड़ने के लिए पुलिस विशेष अभियान चला रही है। इस ऑपरेशन का मुख्य उद्देश्य राज्य के प्रमुख नशा तस्करों के नेक्सस को तोड़ना और उनकी अवैध कमाई को समाप्त करना है। विशेष पहलू यह भी है कि अब हरियाणा पुलिस द्वारा राज्य के बैंकों, परिवहन प्राधिकरणों और राजस्व विभाग सहित कई विभागों के साथ बातचीत की जा रही है ताकि अपराधियों द्वारा कमाई गई इस अवैध संपत्ति के साम्राज्य को नियंत्रण में लाया जा सके। नशे के तस्करों द्वारा कमाई गई इस संपत्ति के रिकॉर्ड की जांच की जा रही है ताकि इन संपत्तियों को भविष्य में किसी और को ना बेचा जा सके और उस पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया जा सके। इसके अलावा अवैध संपत्ति के मुद्दे पर भी ब्यूरो यह सुनिश्चित कर रहा है कि कठोर कदम उठाकर प्रक्रिया को सुचारू और कानूनी रूप से सुदृढ़ किया जा सके। हरियाणा के इलाकों में अब नशा नौजवानों को उजाड़ रहा है। पुलिस आंकड़ों के अनुसार ही हर साल लगभग नब्बे लोगों की मौत नशे की ओवरडोज के कारण हो रही है। साल दो हज़ार नौ से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक बारह साल की अवधि में नशे की ओवरडोज के कारण एक हजार नवासी लोगों की मौत हो चुकी है। राजस्थान से सटे सिरसा जिले में दिल्ली, पंजाब, राजस्थान की बहुत सी महिलाएं हैं।
जो नशे के गोरख धंधे से जुड़ी हुई हैं। पुलिस की ओर से सिरसा जिले में 2016 से लेकर 2022 तक मादक पदार्थ तस्करी के अंतर्गत 140 से अधिक महिला तस्करों को पकड़कर इनसे भारी मात्रा में चिट्टा, स्मैक व अफीम बरामद की है। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो वर्ष 2021 के दौरान हरियाणा पुलिस ने एनडीपीएस अधिनियम के तहत सताईस मामले दर्ज किए हैं। उनतालीस व्यक्तियों को किया है गिरफ्तार और तीन सौ पैंतालीस दशमलव चार नौ छह किलोग्राम अफीम, एक सौ सत्तावन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम चरस, आठ पचासी सौ पचास दशमलव जीरो सात सात चूरा पोस्त, ग्यारह हजार तीन सौ अड़सठ दशमलव जीरो सात किलोग्राम गांजा, उनतीस दशमलव एक तीन पाँच आठ छह किलोग्राम हीरोइन, तेरह लाख पैंतालीस सौ तीस गोलियां और पैंतालीस हजार दो सौ अस्सी कैप्सूल बरामद किए हैं। नशा तस्करों की हिस्ट्री शीट तैयार की जा रही है और सौ से अधिक तस्करों की पहचान की गई है। अब इस दिशा में एक कदम आगे बढ़ाते हुए पुलिस ने नशा तस्करी में शामिल लोगों की पूरी कुंडली तैयार कर ली है। पुलिस द्वारा रणनीति बना ली गई है। खास बात यह है कि पुलिस ने इसे अब पूरे अभियान को सफल बनाने के लिए पंचायत प्रतिनिधियों को भी छोड़ने की प्लानिंग की है। हरियाणा एनसीबी प्रमुख एडीजीपी ओपी सिंह ने बताया कि नशा तस्करों पर कार्रवाई तेज कर दी गई है। हरियाणा एनसीबी का अभियान जल्द ही प्रदेश के कोने-कोने में फैल जाएगा। ब्यूरो द्वारा प्रदेश में 100 बड़े ड्रग तस्करों की पहचान भी कर ली गई है। ब्यूरो वर्तमान में इन तस्करों और उनके सहयोगियों से जुड़ी चल और अचल संपत्तियों का पता लगा रही है और उनकी संभावित जब्ती के लिए एक रोड मैप तैयार किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि हरियाणा के डीजीपी शत्रुजीत कपूर के निर्देश पर हरियाणा पुलिस की हालिया कार्रवाई ने नशे के तस्करों को भारी नुकसान पहुंचाया। प्रदेश पुलिस नशे से संबंधित हर प्रकार के अपराध का पूरी ताकत से सामना करने के लिए तैयार है। हरियाणा पुलिस एक नशा मुक्त समाज बनाने के अपने दृढ़ संकल्प पर अटल हो चुकी है। हमारी खास रिपोर्ट।